ही चैलेंजर बिल्कुल बुलडोजर बाइट के साथ शुरू हो गए हैं।
और मनोज इस समय पूरी तरह से हाई वोल्टेज वाली बाइट ले रहे हैं और इनके बाइट का जवाब शंकर भी वोल्टेज वाली बाइट मारते हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है। आज आज ऐसा लग रहा है जैसे को तैसा मिला है।
AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, सामने प्लेट में चिकन बिरयानी लग चुकी है। मतलब आज जो चैलेंज होने चल रहा है, चिकन बिरयानी खाने का चैलेंज होने चल रहा है। यह चैलेंज कैसे लगेगा, आइए पवन इलाहाबादी जी से मिलकर बात करते हैं।
AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पर चिकन बिरयानी और ग्रेवी लगा हुआ है। तो आज हमारा chicken biryani gravy eating challenge है और इस चैलेंज में शंकर जी के साथ बैठे हुए मनोज जी। तो देखते हैं दोनों चैलेंज में फर्स्ट कौन आता है, कौन वन थाउजेंड इनाम की राशि लेकर के जाता है, कौन सिर्फ चिकन बिरयानी का आनंद लेकर के जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, इस चैलेंज में दो महारथी बैठ चुके हैं। एक तरफ है शंकर और दूसरी तरफ बैठे हैं मनोज। मनोज बहुत दिन बाद आज फिर से वापसी मारे हैं।
और शंकर जी बिल्कुल लेग पीस को उठा लिए, पहले से ही टाइट हो गए हैं।
हाँ, तो दोनों ही हाई वोल्टेज वाले बाइट वाले हैं।
और देखते हैं क्या करते हैं और कौन सी पावर लगाते हैं।
तो देखना है कि सबसे पहले इस थाली को खाली करके एक हजार रुपए का नगद पुरस्कार कौन लेकर जाते हैं। देर न करते हुए टाइमर को चालू कर दिया जाए। और यहाँ पर टाइमर काउंटडाउन चल रहा है तभी
टाइमर चालू हो गया है और मनोज जी सलाद को खाना शुरू कर दिए हैं और शंकर जी चिकन के लेग पीस पे आ गए हैं। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है। और शंकर, मनोज जी सोच रहे हैं पहले राइस को उड़ा लेते हैं जिसी भी बाइट के साथ, उसके बाद जो है उड़ाते हैं।
हाँ।
प्लेट में रख लीजिए हड्डी, कोई दिक्कत नहीं है।
दोनों ही दोनों ही नंबर एक के बाइट मारने वाले हैं। तो देखना है कि आज इन लोगों के एकदम पसंद का चीज मिला। और ये देखिए मनोज की एकदम हाई वोल्टेज वाली बाइट चालू हो चुकी है।
ये मनोज जी बिल्कुल हाई वो हाई वोल्टेज बाइट में आ गए हैं। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है। और जो साहस लगाए देखते हैं उस साहस को कितना आगे ले जाते हैं और कितने समय में इस चैलेंज को कंप्लीट करते हैं। और शंकर जी आज बैठे हुए हैं मनोज जी के साथ और देखते हैं पिछली बार शंकर जी विन कर चुके थे और आज देखते हैं क्या मनोज जी शंकर जी को पीछे कर पाते हैं या फिर शंकर जी बाजी मार जाते हैं।
बहुत गजब।
बहुत बढ़िया। और दोनों ही चैलेंजर बिल्कुल बुलडोजर बाइट के साथ शुरू हो गए हैं।
और मनोज इस समय पूरी तरह से हाई वोल्टेज वाली बाइट ले रहे हैं और इनके बाइट का जवाब शंकर भी दे रहे हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
तो दोनों दो के दोनों लोग बहुत ही गजब की हाई वोल्टेज वाली बाइट मारते हैं।
आज आज ऐसा लग रहा है जैसे को तैसा मिला है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
बहुत गजब। और
क्योंकि अगर शंकर जी हाई वोल्टेज बाइट लगाते हैं तो मनोज जी उससे डबल हाई वोल्टेज बाइट वाले हैं। बहुत बढ़िया।
हम्म।
और दोनों ही चैलेंजर राइस में चलते हैं। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब। और देखते
और देखते हैं मंदी राइस के साथ चिकन को कितने समय में उड़ाते हैं और कौन ऐसे चैलेंजर हैं जो वन थाउजेंड इनाम की राशि लेकर के जाते हैं। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब। और देखते ही देखते दोनों लोग जो स्पीड बनाए हैं, बहुत गजब की स्पीड बनाए हैं। तो इस स्पीड के साथ देखना है कि सबसे पहले मंजिल पर पहुंचता कौन है, शंकर या फिर मनोज। दो के दोनों लोग हाई वोल्टेज वाली बाइट मार रहे हैं और इस बाइट को देखते हुए शंकर भी पूरी तरह से अपनी बाइट को और कस के मारना चालू कर दिए हैं।
और शंकर जी समझ नहीं रहे, समझ नहीं पा रहे हैं कौन सी पावर लगाएं कि मनोज जी से आगे चले जाएं।
हम्म।
मनोज जी बिल्कुल गायब कर दे रहे हैं, पता नहीं लग रहा है राइस और चिकन कहाँ जा रहा है। बहुत बढ़िया।
हाँ, लेकिन जो चिकन है वो ब्रेकर का काम करना चालू कर देगा। तो समझ के चलिए इतनी बड़ी बाइट लगाना एकदम बेकार हो जाएगी। तो देखना है कि शंकर क्या कमाल करते हैं और मनोज क्या कमाल करते हैं।
और देखते हैं क्या तीन मिनट, चार मिनट कितने समय में ये लोग चैलेंज को फिनिश करते हैं?
दो के
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
बहुत गजब। और देखते ही देखते शंकर इस समय पूरी तरह से रास्ते का जो ब्रेकर है, रास्ते का जो रोड़ा है, उसको पूरी तरह से एकदम रास्ते से हटा दिए हैं और जो सलाद बचा है उसको भी पूरी तरह से एकदम अंतिम छोर तक पहुंचाना चाह रहे हैं। और अभी भी मनोज पूरी तरह से लेग पीस पे ही अटके हुए हैं और पूरी तरह से
और मनोज जी भी बिल्कुल ब्रेकर को हटा दिए हैं, बहुत बढ़िया। और दोनों ही चैलेंजर आ गए हैं मंदिर राइस पे। और मंदिर राइस में आए हैं, देखते हैं क्या पावर लगाते हैं और कहाँ तक इस चैलेंज को लेकर के जाते हैं और कितने समय में इस चैलेंज को कंप्लीट करते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
बहुत गजब। और देखते ही देखते दोनों लोग एकदम पूरी
और देखते हैं आज वन थाउज़ेंड कौन इनाम की राशि लेकर जाता है।
और जो स्पीड लगाए हो बहुत गजब का एकदम धैर्य के साथ दोनों लोग चल रहे हैं। और धैर्य ही मान के चलिए साहस का एक ऐसा पड़ाव है जहाँ से एकदम हिम्मत जुटाकर भागना चालू कर देते हैं लोग। और इस समय पूरी तरह से मंजिल पर पहुँचने के लिए दोनों लोग एकदम कसमकस में लगे हुए हैं कि हम पहले पहुँचे, वो सोच रहे हैं हम पहले पहुँचे तो देखना है कि मंजिल पर सबसे पहले पहुंचकर एक हज़ार रुपए का नगद पुरस्कार लेता कौन है, मनोज या फिर शंकर।
और एक हज़ार वही ले जाएगा जो इस चैलेंज में सबसे पहले इस थाली को खाली करेगा मतलब।
बहुत गजब। और सबसे पहले थाली में खाली करने के लिए, थाली को खाली करने के लिए दोनों लोग पूरी तरह से पुरजोर कोशिश करना चालू कर दिए हैं और सोच रहे हैं कि ना तो हम इनको आगे जाने देंगे, वो सोच रहे हैं ना तो हम इनको आगे जाने देंगे। दोनों लोग एकदम पूरी तरह से एकदम एक को एक पछाड़ने में लगे हुए हैं कि कौन आगे जाएगा, कौन पीछे रह जाएगा।
बहुत बढ़िया। और दोनों चैलेंजर सोच रहे हैं थोड़ा सा ग्रीन लाइट मिल जाए, उसके बाद चैलेंज को, और शंकर को फटाफट ग्रीन सिग्नल मिल गया है, सोच रहे हैं मनोज जी हैं, इनके साथ में बैठे हैं तो ग्रीन सिग्नल
आहा, अभी समय ग्रीन सिग्नल मिल चुका है। अब मनोज को आगे बढ़ना संभव नहीं हो सकता है, लेकिन मनोज भी पूरी तरह से कोशिश करना चालू कर दिया, लेकिन गलती जो किए हैं वो बहुत बुरी गलती की है कि चावल में सलाद को एकदम मिक्स कर लिए हैं। अगर इनके लिए ब्रेकर का काम करेगा तो वही सलाद <laughs> करना चालू कर दिया है।
और शंकर जी भी चिकन को मिक्स कर लिए थे थोड़ा सा, लेकिन ग्रीन सिग्नल मिलने की वजह से बरोबर चल रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
बहुत गजब।
और आखिरी पड़ाव पे दोनों ही चैलेंजर काफ़ी तगड़े फॉर्म में है, बहुत बढ़िया।
और देखते ही देखते ऐसा लग रहा है कि मनोज थोड़ा बहुत मतलब छोटी छोटी बाइट से मनोज पीछे हो जाएँगे, ऐसा लग रहा है, क्योंकि शंकर पूरी तरह से एकदम अंजाम देते हुए एकदम मंजिल की ओर पहुँचना चालू कर दिए हैं। और लास्ट बाइट मनोज का और लास्ट बाइट शंकर का, दो के दोनों लोग पूरी तरह से भयंकर चालू।
अभी लास्ट बाइट दोनों चैलेंजरों का नहीं है, बहुत बढ़िया।
और ये देखिए एकदम थोड़ा सा मनोज का बाइट रह चुका है।
फिनिश, बहुत बढ़िया। और छोटी सी बाइट के साथ मनोज जी पीछे रह गए हैं तो मनोज जी का धन्यवाद करते हैं और शंकर जी को इनाम की राशि कैश देते हैं। मनोज जी आराम से खा लीजिए।
जैसे कि आप लोग देख रहे हैं चिकन बिरयानी खाने के इस चैलेंज में मनोज और शंकर दोनों लोग पूरी तरह से इतना ज़ोर लगा दिए मंजिल पर पहुँचने के लिए, फिर भी मनोज तो मात्र एक बाइट से पीछे हो गए और शंकर देखते ही देखते इनाम को जीत चुके हैं और इस चैलेंज को भी पूरी तरह से फतेह कर लिए हैं।
और क्या वजह रहेगी मनोज जी पीछे रह गए, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और दोनों ही चैलेंजर काफ़ी हैवी बुलडोजर वाइट ले रहे थे आज। और चैलेंज जब हैवी बाइट वाला होता है देखने में मज़ा भी आता है। और दोनों चैलेंजरों ने काफ़ी अच्छा साहस दिखाया और इस चैलेंज में शंकर जी विन कर चुके हैं तो इनको इनाम की राशि कैश देते हैं।
तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं शंकर जी पूरी तरह से हरे हरे पत्ते वाली नोट पा चुके हैं, एकदम कड़ी कड़ी नोट पा चुके हैं। शंकर, यह नोट पाकर आपको कैसे लग रहा है?
बस पैसा पा के आदमी को बहुत खुशी होती है हमको भी बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा तो यहाँ पर इस समय शंकर की जो मुस्कुराहट है देखते बन रही है, <laughs> एक हज़ार रुपए का नगद पुरस्कार पाए हैं और इनके मुस्कुराहट का साथ दे रहे हैं मनोज। तो मनोज जी, ये एक बाइट से कैसे पीछे रह गए?
नहीं थोड़ा जैसे भी बाइट लिया तो लेकिन बाद में शंकर भी जी अपना काम चालू कर दिए और हम सलाद में फंस गए दो सलाद हमारे मुंह में
हाँ।
हाँ मतलब सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा अगर गलती किए हैं तो जो मंदिर राइस में आपने सलाद को मिला लिया है।
फंस गया इसके वजह से रह गए।
सलाद जो है बाइट ठीक से बनने नहीं दे रहा था। जब सलाद आप ढूंढ के निकालने लगे हैं, उसी पीरियड में शंकर जो है बहुत अच्छी खासी जो है बाइट लेते चले गए और जीत हासिल कर लिए। पवन जी क्या कहेंगे इनके जीत के लिए?
अगर मनोज जी को पाँच सेकंड या दस सेकंड और मिलता तो चैलेंज को विन कर जाते, लेकिन पाँच दस सेकंड की वजह से समझ लीजिए एक बाइट की वजह से थोड़ा सा पीछे रह गए इसमें मनोज जी तो काफ़ी साहस दिखाए, लेकिन कोशिश अगर करते रहेंगे तो एक ना एक दिन चैलेंज को जीत ही जाएँगे।
लेकिन फिर भी हम कहना चाहेंगे कि शंकर जी चैलेंज में आते हैं, एकदम पूरी तरह से गर्दा कर गर्दा कर देते हैं। कोशिश हंड्रेड परसेंट रहती है कि जीत शंकर की हो, लेकिन फिर भी मनोज भी जब भी आते हैं तो अपना पूरा शत प्रतिशत समय देते हैं और अपने आप को एकदम जी जान से लगा देते हैं।
मतलब मतलब हमको इतना दौड़ा दिए मनोज जी इतना दौड़ा दिए कि हम खुद ही सोच नहीं पाए कितना तेज हम खा रहे हैं।
हम्म।
पहले क्या खाएँ?
मतलब एक वो हो गया था ना कि हम कितना तेज खाएँ इतना तो हमको मोहम्मद यासीन नहीं दौड़ा सकते जितना मनोज जी दौड़ाए हैं।
हाँ हाँ नहीं तो इनकी जो बाइट है, मोहम्मद यासीन की बाइट और मनोज की बाइट में ज़मीन आसमान का अंतर है।
जी जी।
मनोज जी इतनी, इतनी भयंकर बाइट उठाते हैं कि देखते ही देखते ऐसा लगता है कि पूरी की पूरी बाइट दो बाइट मार देंगे तो खत्म हो जाएगा।
इतनी बड़ी थाली भी खाली हो जाएगी, फिर भी इतनी बड़ी थाली खाली करना कोई आसान बात नहीं है।
जी जी।
तो दोनों ही चैलेंजर आए, हौसला दिखाए, दोनों चैलेंजरों का धन्यवाद करते हैं और दोनों चैलेंजरों ने बहुत अच्छा मेहनत किया। तो इन लोगों के उत्साह के लिए आप लोग लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।